हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर इंजीनियरिंग ड्राइंग के कुछ यहाँ पर इम्पोर्टेंट जो छोटे-छोटे क्वेश्चन होते हैं जो सिंबल से संबंधित आते हैं, जिससे कि आप सभी ने पुराना पेपर देखा होगा। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि इसमें कुछ सिंबल के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि ट्रांजिस्टर हो गया, डायोड हो गया या ओम का हो गया। तो इस तरह कुछ इसका सिंबल होता है जो पूछा जाता है कि इसका सिंबल किस तरह बनेगा, उसको आप आ, मुक्त हैंड से बनाइए, मतलब कि फ्री हैंड से बनाइए। तो ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है। तो ऐसे क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व करेंगे, कौन सा जो सिंबल होता है ज़्यादातर पूछा जाता है, सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा और चैनल पर यदि आप नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर हम बात करते हैं साथियों सबसे पहले सिंबल की। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर बिल्कुल बेसिक तरीके से बताने वाला हूँ, ठीक है। देखिए ये जो सिंबल है आपका निगेटिव का है। निगेटिव का क्या होता है, कुछ इस प्रकार का होता है, बस आपको एक रेखा खींच देना है, ये आपका हो गया निगेटिव का। इसके बाद यहाँ पर एसी का होता है। एसी का किस तरह होता है, तो देखिए ये आपका एसी का हो गया। यदि आप स्क्रीनशॉट भी लेना चाहते हैं तो ले लीजिएगा, आपका ही फायदा होगा। इसके बाद यहाँ पर हम आते हैं थ्री फेज जो कि एसी होता है, जो कि पचास हर्ट्ज का ये आपका होता है, कुछ इस प्रकार का होता है, ठीक है। देख सकते हैं इसमें आपको ज़्यादातर अंतर आपको नहीं देखने को मिलेगा, जो एसी का होता है और जो यहाँ पर आ, जो थ्री फेज एसी पचास हर्ट्ज का कुछ आपका इस तरह बना, दोनों सेम है। लेकिन आपको जब ये लिखेंगे थ्री फेज एसी पचास हर्ट्ज वाला, तो आपको यहाँ पर जो लिखा गया ये आपको दर्शाना पड़ेगा, तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। नीचे आ जाते हैं साथियों, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है न्यूट्रल लाइन। न्यूट्रल लाइन का जो सिंबल होता है कुछ इस प्रकार का होता है, जो कि बिंदु बिंदु टाइप का होता है, सीधी रेखा में कम से कम आप बीस पच्चीस बिंदु लिख दीजिएगा, जो कि इस तरह आपको यहाँ पर करना है, ठीक है। तो ये आपका किसका हो जाएगा, न्यूट्रल का हो गया। इसके बाद यहाँ पर आता है अर्थ का। अर्थ का भी कई बार परीक्षाओं में पूछा गया इंजीनियरिंग ड्राइंग में, जो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड्स हैं उनमें ये पूछा जाता है क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा, मैं शुरू में बताना आपको भूल गया। ये आपका होता है अर्थ का। अर्थ का कुछ इस तरह का होता है, जैसे कि आप इसको देख सकते हैं और पहचान सकते हैं। अर्थ का लगभग सबको ही जानकारी होगा, क्योंकि मैं कई वीडियो में आपको बता चुका हूँ। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको वायर ज्वाइंट देखने को मिलता है। वायर ज्वाइंट यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपका क्या है, वायर ज्वाइंट है। और ये कुछ आपको इस प्रकार देखने को मिल जाता है। ये आपका प्लस के आइकन का होता है, लेकिन ये आपका बड़ा होता है प्लस से, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और जो आपका होता है पॉजिटिव का, वो भी आपका प्लस ही होता है, लेकिन इसमें वायर ज्वाइंट का जो होता है कुछ इस प्रकार का होता है, थोड़ा सा लंबा होता है, ध्यान रखिएगा। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको टू वे स्विच देखने को मिल जाता है। ये आपके सामने जो दर्शाया गया है ये टू वे स्विच का दर्शाया गया है। टू वे स्विच जो आता है आपका कुछ इस प्रकार का होता है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। इसके बाद नीचे आपका आ जाता है I C D P switch. I C D P switch जो होता है साथियों, ये देख सकते हैं, दो रेखा खींची गई, यहाँ पर आपको एक बिंदु और यहाँ पर, और इस तरह आपको होता है और यहाँ पर दर्शाया हुआ देखा जाता है। ये आपका आ जाता है आई सी डी पी स्विच का।
इसके बाद नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको डीपीडीटी स्विच देखने को मिलता है, जो कि डीपीडीटी जो स्विच होता है कुछ इस प्रकार का होता है। आप इसको देख सकते हैं और समझ सकते हैं। इसमें कितने, इसमें दो आपको यहाँ पर खांचे देखने को मिल जाते हैं, लेकिन जो आपका डीपीडीटी जो आपका स्विच होता है इसमें आपको तीन देखने को मिल जाते हैं, बीच वाला और यहाँ पर अलग अलग आपको यहाँ पर दो स्टार्टिंग में और एंडिंग में देखने को मिल जाता है। ये आपका हो जाता है डीपीडीटी स्विच का। इसके बाद यहाँ पर नीचे आ जाते हैं साथियों तो यहाँ पर आपको लिंक, ठीक है, जो कि ट्रांसफार्मर में ये ज़्यादा होता है, तो ये आपका जो होता है कुछ इस प्रकार का होता है, आप इसको देख सकते हैं। नीचे आ जाइए तो यहाँ पर आपको सॉकेट टू पिन और थ्री पिन, सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए टू पिन, टू पिन में आपको दो होल देखने को मिलेगा और यहाँ पर थ्री पिन में जो होगा आपको यहाँ पर तीन होल देखने को मिल जाएगा। तो इस तरह आप इसको आसानी से पकड़ सकते हैं। नीचे आ जाते हैं साथियों फैन रेगुलेटर। देखिए फैन रेगुलेटर जो होता है इसका कार्य होता है जो फैन की जो स्पीड होती है वो कम हो, आप ज़्यादा इसको कर सकते हैं। तो इसका जो रेगुलेटर का चिन्ह होता है कुछ इस प्रकार का होता है, इसको आप देख सकते हैं। एक बॉक्स में आपका एक यहाँ पर मीटर की रीडिंग जो इसे दर्शाया जाता है उसी तरह आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। नीचे आ जाते हैं साथियों तो यहाँ पर रजिस्टर जो कि फिक्स्ड वेरिएबल देखने को मिलता है, ये आपके सामने जो फिक्स्ड वेरिएबल का यहाँ पर इंगित किया गया है, इसको आप इसको इस तरह दर्शाएंगे। नीचे आ जाइए साथियों तो यहाँ पर आपको चोक देखने को मिल जाता है। चोक का जो होता है कुछ इस प्रकार का होता है, इसमें आपको कलर करना पड़ता है, जो कि आप पेंसिल से जब बनाएंगे तो इसको आप बिल्कुल यहाँ पर ब्लैक में कर दीजिएगा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको वोल्ट मीटर डीसी और एसी, पहले आप यहाँ पर देख लीजिए ये डीसी है और उसके बाद आप यहाँ पर देख लीजिए एसी है। इसकी पहचानने की सबसे बड़ी ये खास बात है, ये डीसी जो होता है आपका डायरेक्ट जाता है, मतलब कि थोड़ा भी आपको तिरछा मिर्चा नहीं देखने को मिलता है, और एसी जो होता है आपका इस तरह जाता है। तो ये आप एसी का यहाँ पर देख लीजिए और यहाँ पर डीसी का आप शुरुआती में देख लीजिए, तो इसको आप आसानी से इस तरह भी चेंज सकते हैं। इसके बाद नीचे आ जाइए साथियों, यहाँ पर आपको ओम मीटर देखने को मिल जाता है। ओम मीटर आपका कुछ इस प्रकार का होता है, एक यहाँ पर गोले की तरह साइड में बनता है और यहाँ पर बीच में ओम का जैसे सिंबल होता है वो कीजिएगा और दोनों टाइप आप बढ़ा दीजिए। ये आपका किसका हो गया, ओम मीटर का हो गया। इसको पकड़ने का आसान तरीका है। नीचे आ जाइए फ्रिक्वेंसी का। देखिए साथियों फ्रिक्वेंसी जो मीटर होता है उसका यहाँ पर ऐप होता है और इंडिया में यदि फ्रिक्वेंसी कोई आपसे पूछा कि कितना है तो पचास हर्ट्ज बताइएगा, क्योंकि इंडिया में इतना ही है। नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर फ्रिक्वेंसी का कुछ इस प्रकार बनता है। इसके बाद एनर्जी मीटर आता है, ठीक है, एनर्जी मीटर भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसको आप देख लीजिए के डब्ल्यू एच है, किलोवाट घंटा में आपका होता है, जो कि यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार का सिंबल देखने को मिल जाता है। ये आपका किलोवाट घंटा का है। नीचे आ जाइए साथियों, यहाँ पर आपको पॉजिटिव देखने को मिल जाता है। ऊपर मैंने एक और सिंबल बनाया था जो कि पॉजिटिव की तरह ही था, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। ये देखिए वायर ज्वाइंट, ये भी है आपका पॉजिटिव की तरफ है। अब इसमें और यहाँ पर नीचे आ जाइए, यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी अंतर नहीं है, लेकिन आपको यहाँ पर अंतर समझना पड़ेगा। उसमें जो इसकी चौड़ाई थी काफ़ी अधिक अधिक थी और इसमें जो है बिल्कुल यहाँ पर कम है लंबाई और चौड़ाई। तो इस तरह भी आप इसको समझ सकते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर देखिए ये आपका हो गया पॉजिटिव का। अब यहाँ पर डीसी का देख लीजिए, डीसी का आपका कुछ इस तरह होता है और एसी का होता है कुछ इस तरह होता है, ठीक है, एसी का कुछ इस तरह होता है। तो ये आपका डीसी और एसी में समझने की बात है। नीचे आ जाइए साथियों, यहाँ पर आपको सिंगल फेज एसी जो कि 50 हर्ट्ज पर जो वर्क करता है उसका यहाँ पर सिंबल बनाया गया है। ये आपका 1 और ये आपका 50 हर्ट्ज, ध्यान से देख लीजिएगा। इसके बाद साथियों यहाँ पर थ्री फेज जो लाइन होता है उसका यहाँ पर सिंबल बनाया गया है। आपको एक सीधी रेखा खींचनी है, दो सीधी रेखा, तीन सीधी रेखा। थ्री फेज में पूछा जाए तो तीन सीधी रेखा, यदि सिंगल फेज में पूछा जाए तो केवल आपको एक सीधी रेखा खींचना है। नीचे आ जाइए तो यहाँ पर आपको अर्थ लाइन, देखिए अर्थ जो आपका होता है दो, एक आपका जो अर्थ होता है आपको इस तरह मैंने आपको अभी बताया कुछ इस तरह होता है, ठीक है। और एक जो आपका अर्थ है यहाँ पर अर्थ लाइन, वो आपका अर्थ है और ये आपका अर्थ लाइन है। तो अर्थ लाइन आपका सीधा रहेगा और केवल अर्थ की बात किया जाए तो आपको एक इस तरह बनाना है, ध्यान रखिएगा। नीचे आ जाइए तो यहाँ पर आपको क्रॉस वायर देखने को मिल जाता है जो कि आपको कुछ इस तरह देखने को मिल जाता है। सिंगल वे स्विच की बात करें तो ये आपके सामने जो है सिंगल वे स्विच है, ये आपका कुछ इस प्रकार बनेगा। इसके बाद यहाँ पर आपको इंटरमीडिएट स्विच देखने को मिल जाता है। इंटरमीडिएट स्विच कुछ आपका इस प्रकार बनेगा जैसे कि ये बनाया गया, ध्यान से समझ लीजिएगा। नीचे आ जाइए तो यहाँ पर आपको एक आईसीडीपी स्विच देखने को मिलेगा। आईसीडीपी स्विच जो होता है कुछ इस प्रकार का होता है, आप ध्यान से देख लीजिएगा। और आप स्क्रीनशॉट भी लेना चाहते हैं तो ले लीजिएगा क्योंकि ये काफ़ी खोजने के बाद मिला हुआ है। इसके बाद यहाँ पर जो ऑयल सर्किट ब्रेकर होता है, जो डीपी और टीपी जो बोला जाता है, तो आपका ये डीपी है और ये आपका टीपी है, तो दोनों को ध्यान से देख लीजिएगा। ये ज़्यादातर पूछा नहीं जाता है, जो इंपॉर्टेंट था वो ऊपर ही था। और यहाँ पर मैं एक और इम्पोर्टेंट आपको दिखा देता हूँ लैंप का। लैंप भी आपका इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा, ये आपका लैंप भी इंपॉर्टेंट है। ये लैंप जो होता है और जो फैन होता है, ठीक है, जो फैन होता है साथियों कुछ इस प्रकार का होता है, ठीक है। मैं यहाँ पर दोबारा बना देता हूँ, ये देखिए ये कुछ फैन होता है, कुछ इस प्रकार का सिंबल होता है। तो फैन का भी और लैंप का ये ज़्यादातर क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। नीचे आ जाइए तो यहाँ पर आपको अमीटर डीसी एसी देखने को मिल जाता है। पहला आपको यहाँ पर डीसी और दूसरा आपका एसी यहाँ पर बनाया गया है। और भी यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। जो वाट मीटर है मैंने आपको पहले ही बता दिया, आपको एक गोला खींचना है, उसमें डब्लू लिख देना है और इस तरह साइड से आपको खींच देना है, ये आपका वाट मीटर हो गया। पावर फैक्टर मीटर आपका होता है कुछ इस तरह, बीच में आपको फाई देखने को मिलता है और इधर जो है वाट मीटर जैसे बनता है, मीटर जैसे बनता है उसी तरह आपको बनाना है, बीच में आपको फाई कर देना है, ये आपका हो जाएगा पावर फैक्टर मीटर। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल पर यदि आप नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।